नमस्कार बच्चों कक्षा 10, exercise 8.4 प्रेश्ण 4 सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प की पुष्टी कीजिए देखे प्रेश्ण है 9 secant square a minus 9 tan square a बराबर है 1, 9, 8 या 0 बच्चों आईए पता करते हैं देखे प्रेश्ण है 9 secant square a minus 9 tan square a के बराबर तो बच्चों देखिए इन दोनों में से ही 9 common ले लो तो हमारे पास बच गया यहां से 9 common ले लिया बाकी रहा गया secant square a minus 9 बाहर common ले लिया बाकी रहा गया tan square a बच्चों हमारे पास जो सर्फ समिका थी वह थी 1 plus tan square a बराबर secant square a तो यहां से tan square a इसके साथ plus अधर आके हो जाएगा minus तो secant square a minus tan square a और यहां बच जाएगा 1 तो secant square a minus tan square a किसके ब्राबर आया? वन के ब्राबर तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि सही विकल्ब कौन सा है? option b no इसका सही उत्तर है no तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यहां प्रशन अच्छे से समझ आया होगा इस प्रशनावली के अन्य प्रशनों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पर बाकी वीडियोस देखकर अन्य प्रशनों को अच्छे से समझ सकते हैं धन्य बाद बच्चो